delete photo को wapas kaise laye। नमस्कार दोस्तों, क्या आपका भी photo या फिर video डिलीट हो चुका है आपके photo फाइल से या फिर आपके फाइल मैनेजर एप्लीकेशन से डिलीट हो चुका है बाय मिस्टेक, तो उस photo को आप kaise wapas ले पाओगे अपने फ़ोन में दोबारा से। दोस्तों मुझे पता है कि कई बार आदमी से गलती हो जाता है, उसका photo जो गलती से डिलीट हो जाता है या फिर क्या होता है उसका फ़ोन गलती से सॉफ्टवेयर हो जाता है, जिसके वजह से उसका फ़ोन में जितना ही photo था सारा डिलीट हो जाता है, या फिर आपका कोई ज़रूरी photo था वो बाय मिस्टेक डिलीट हो चुका है, तो उस photo को आप दोबारा से kaise recover कर पाओगे, आज के इस video में आप लोगों को पूरा डिटेल से बताने वाला हूं। चाहे वो photo आपके फाइल मैनेजर एप्लीकेशन से डिलीट हुआ हो या फिर आपके photo फाइल से डिलीट हुआ हो, आप अपने photo को kaise recover कर पाओगे, आज के इस video में मैं आप लोगों को पूरा डिटेल से बताने वाला हूं। इसलिए video को आपको एकदम शुरू से अंत तक देखना है, तभी आपको समझ में आएगा। दोस्तों पहले तो आप लोग ये जान लो और अपने दिमाग में घुसा लो कि जो भी photo या फिर video या फिर सॉन्ग आपके फ़ोन से डिलीट होता है वो photo जो है परमानेंटली डिलीट नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुने हो कि आपके फ़ोन से गैलरी से जितना भी photo video डिलीट होता है वो परमानेंटली डिलीट नहीं होता है। दोस्तों कई बार होता है कि रिसेंटली डिलीट से भी आप यहाँ पर खोजते हो तो यहाँ पर नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ से भी डिलीट हो जाता है। यहाँ पर मात्र तीस दिन तक यहाँ रहता है, उसके बाद जो है आपका photo यहाँ से डिलीट हो जाता है परमानेंटली। लेकिन दोस्तों वो परमानेंटली डिलीट नहीं होता है, आपके फ़ोन के स, मतलब सर्वर में कहीं ना कहीं रहता है। बस आपको आना चाहिए कि आप उस photo को recover kaise कर पाओगे, चाहे वो photo आपके फाइल मैनेजर से डिलीट हुआ हो या फिर गैलरी से। दोस्तों बिना देरी के चलते हम video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ भी बताने वाला हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे पास जो एक photo है, मैं इसको यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ। और photo को डिलीट करने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो रिसेंटली डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, टास्क का ऑप्शन, यहाँ से जो मैं इस photo को डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ से जो मैं इस photo को डिलीट कर देता हूँ। और उसके बाद मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप जो है उस photo को, delete photo को kaise recover कर पाओगे अपने फ़ोन में। तो बिना देरी के चलते हैं, हम video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ से बैक चले आना है और बैक आने के बाद आपको अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे यहाँ आप देख सकते हो, मैं अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। और प्ले स्टोर एप्लीकेशन को आप जैसे ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। आपको सिंपल से सर्च बार में क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको G double O G L E लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर photo लिख देना है, P H O T O. और यहाँ पर आप जैसे google photo लिखोगे, आपके फ़ोन में जो ये वाला एप्लीकेशन पहले से ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ रहेगा। सिंपल से आपको इसको अपडेट करना पड़ेगा और जैसे आप अपडेट के ऊपर क्लिक करोगे ये आपका जो है अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पर कुछ सेकंड का वेट कर लेना है और जब तक के लिए ये एप्लीकेशन अपडेट होता है तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, video को लाइक कर देना है। दोस्तों अभी आप video को छोड़ के मत जाइए, वरना आप लोगों को समझ में नहीं आएगा और आप एक भी photo को wapas नहीं ला पाओगे, क्योंकि इसमें बहुत सारा सेटिंग करना पड़ता है, क्या क्या करना पड़ता है मैं आप लोगों को video में आगे बताने वाला हूँ। इसलिए आपको क्या करना है, video में शुरू तक रहना है, तभी आपको समझ में आएगा कि आप google photo से अपने photo को दोबारा से recover kaise कर पाओगे। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा जो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, अभी यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है।
तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इंस्टॉलिंग होते तक मैं यहाँ पर रुक जाता हूँ, तब तक के लिए मेरी video को थोड़ा सा स्टॉप कर लेता हूँ। और जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो मेरा अपडेट हो चुका है और आपको भी यह जो है अपडेट कर लेना है। और अपडेट करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर लोगो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट, यहाँ पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जो मेल यहाँ पर ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा। अगर आपके मोबाइल में यहाँ पर सेलेक्ट नहीं है तो आपको अभी जरूर तुरंत जाके आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको अगर आप न्यू हो तो आप लोगों को मैं एक बात बता देने वाला हूँ कि आप जब नया फ़ोन खरीदते हो तभी आपको एक परमानेंट जीमेल अकाउंट बना लेना चाहिए और उसको जो अपने हर जगह में लॉगिन करके रखना चाहिए। इसलिए आपको क्या करना है, google photo में उसको लॉगिन करके रखना है। और देखना अगर यदि आप कभी यूज किए हो अपने जीमेल का तो आपका google photo में ये ज़रूर रहेगा, और रहेगा तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर your data in Google photo, यहाँ पर आप देख सकते हो। सिंपल से आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर जो आप कितना सिक्योरिटी से आपका photo को यहाँ पर बैकअप करके रखता है वो सारा कुछ यहाँ पर बताया जा रहा है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से आपको उस लोगो के ऊपर क्लिक करना है और लोगो के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा photo सेटिंग का ऑप्शन। सिंपल से आपको क्या करना है, photo सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है और photo सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको जितना भी photo है सारा जो है इस एप्लीकेशन ने एक बैकअप बना के रख दे रख लेता है। चाहे आपका photo कितना भी पुराना हो, अगर आपके फ़ोन में वो जीमेल अकाउंट सेव किया हो रहता है तो सारा photo जो है यहाँ पर बैकअप बना के रख लेता है। दोस्तों आप उस photo को recover kaise करोगे उसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता बताने वाला हूँ। इसलिए आपको क्या करना है, video को आपको पूरा सेटिंग के पहले बारे में आप जान लो। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो कौन सा जीमेल में बैकअप ले रहा है वो ये भी यहाँ पर आपको शो करने लगेगा। इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ से आप अपने मेल को चेंज भी कर सकते हो, और नहीं तो आप यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आओगे तो आप किस तरह से उसको जो यहाँ पर किस क्वालिटी में अपने photo को बैकअप लेना चाहते हो इस मतलब इस photo google photo के एप्लीकेशन के अंदर। तो आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो ओरिजिनल में आपको सेलेक्ट कर लेना है और ओरिजिनल में सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बैक चले आना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक मोबाइल डाटा यूज का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल से आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक करना है और रोजाना आप जो है google photo का बैकअप लेने के लिए आप कितना एम बी देना चाहते हो, जैसे कि हमारा दोस्तों मैं यहाँ पर टेन एम बी देना चाहता हूँ, इसलिए टेन टेन एम बी के ऊपर सेलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ से मैं बैक चले आता हूँ। और दोस्तों इसके बाद आपको पूरा बैक चले आना है। अब बारी आता है कि आप उस photo को recover kaise कर पाओगे जो आपके मतलब बरसों पुराने वो photo आपका डिलीट हो चुका है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जितना भी पुराना photo अगर यहाँ पर दिखाई देगा आपका पुराना photo, तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे जाना है। आपका जितना भी photo है सारा जो यहाँ पर recover होकर रहेगा तो आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है, वो photo आपको यहाँ पर मिल जाएगा। चाहे अगर आपको photo तुरंत डिलीट हुआ हो और यहाँ पर आपका बैकअप सेटिंग चालू है तो आपका जो photo यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके जाता हूँ और जो मेरा photo है बहुत पुराना photo था मेरे फ़ोन में, उसके बाद जो बहुत दिन पहले ये जो बैकअप बना के रखा था वो देखते हैं कि यहाँ पर मिलता है या फिर नहीं मिलता है। जैसे कि आप लोगों के सामने मैं यहाँ पर स्क्रॉल करके जाता हूँ और अभी जो मैं उस photo को अपने फाइल मैनेजर से और गूगल से भी दोनों जगह से डिलीट कर दिया हूँ। एक जगह से डिलीट करने पर जो है दोनों जगह से डिलीट हो जाता है। तो मैं यहाँ पर अभी चेक करता हूँ कि मेरा वो photo मिलता है ही नहीं, कितना अंदर है कितना नहीं। पहले तो मैं यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। तब तक के लिए आपको video को एक लाइक कर देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अभी ढूंढ रहा हूँ, लेकिन अभी तक जो मेरा वो photo नहीं आया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि आप लोगों के सामने जो photo आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर जो बहुत सारा जो जितना भी photo आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, ये सारा photo जो बहुत पुराना है, कम से कम एक साल, डेढ़ साल, दो साल पुराना photo है, लेकिन यहाँ पर जो अभी आ रहा है। देखते हैं मेरा जो photo जो था दो साल पुराना जो मैं डिलीट कर चुका हूँ, photo अभी आ रहा है या फिर नहीं आएगा मेरे। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, यही वाला photo है जो कि मेरा डिलीट हो चुका है, ये ये वाला photo है। तो अगर आप इस photo के यहाँ से फिर से अपने गैलरी में ले जाना चाहते हो तो उसको आप कैसे ले जा पाओगे उसको भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। इस photo को अगर आप अपने गैलरी में ले जाना चाहते हो तो सिंपल से आपको यहाँ पर एक थ्री लाइन दिखाई देगा, सिंपल से आपको या फिर थ्री डॉट, इस थ्री डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल से आपको डाउनलोड के ऊपर एक बार क्लिक कर देना है। डाउनलोड के ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे आपका जो ये photo है ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही सेकंडों के बाद आपके सामने आएगा कम डाउनलोड कंप्लीट, और आपका जो photo है वो डाउनलोड होके आपके गैलरी में चले जाएगा, आपको आपके फाइल मैनेजर में चले जाएगा। दोस्तों अगर आपके पास जो है यहाँ पर आपका जीमेल सेलेक्ट किया हुआ नहीं है और यहाँ पर आपका कुछ भी photo शो नहीं कर रहा है तो आप अब अपने यहाँ पर क्या आपका प्रॉब्लम है वो आप हमें कमेंट में बता सकते हो कि आखिर आपका प्रॉब्लम क्या आ रहा है। तभी मैं आप लोगों को बता पाऊँगा कि मैं फिर से आप लोगों के लिए video बना पाऊंगा कि आपका अगर यहाँ पर शो नहीं कर रहा है तो आप जो है अपने delete photo को recover कैसे कर पाओगे। यहाँ पर जो है google photo में अपने delete photo को सारा को यहाँ से आप कैसे recover कर पाओगे इसके ऊपर भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। जैसे कि मैं अभी यहाँ से बैक चलाता हूँ, अपने गैलरी को ओपन कर लेता हूँ और गैलरी को ओपन करने के बाद मैं यहाँ पर चला जाता हूँ फाइल में, photo में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो यहाँ पर photo जो है बिल्कुल यहाँ पर recover हो चुका है। दोस्तों क्या होता है कि google photo क्या करता है, आपका जितना भी photo है सबका जो है एक बैकअप बना के रख लेता है और वहाँ पर क्या होता है कि जब भी आप चाहोगे तो अपने photo वहाँ से डाउनलोड कर पाओगे, वहाँ से जो वो डिलीट नहीं होता है। जहाँ दोस्तों आपके फ़ोन से जो परमानेंटली डिलीट नहीं होता है, google photo एक बैकअप बना के रख लेता है, वहाँ से आप जब चाहो वहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। इसलिए दोस्तों अगर आपके पास google photo application है, सबके फ़ोन में रहता है, तो आप अपने जीमेल को वहाँ पर ज़रूर ऑन करके रखना और वहाँ पर मोबाइल डाटा में सेलेक्ट करके रखना, ताकि आपका जितना photo है सब वो बैकअप बना के रखे। बाय चांस अगर आपके मोबाइल से कोई भी photo डिलीट हो जाए तो वहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर पाओगे। दोस्तों अगर आपको जो video पसंद आया तो video को एक लाइक करें और अगर आपको video पसंद नहीं आया है तो आपको प्रॉब्लम क्या आ रहा है वो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि उसके ऊपर जो है मैं फिर से कोई एक video बनाऊंगा और आप लोगों का प्रॉब्लम जो है मैं सॉल्व कर दूंगा। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा, तभी तो मैं दूसरा video बनाऊंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छा ही लगा होगा, तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।